संत मती के अनुसार पवित्र सुसमाचार अध्यपंद्रा पत्संख्या 29 से 37 तक इसा वहाँ से चले गए और गलीलिया के समुद्र के तट पर पहुच कर एक पहाडी पर चड़े और वहाँ बैट गए भीड की भीड उनके पास आने लगी वे लंगडे लूले अन्धे गूंगे और बहुत से दूसरे रोग्यों को भी अपने साथ लाकर इसा के चड़नों में रख देते और इसा उन्हें चंगा करते थे गूंगे बोलते हैं भले चंगे हो रहे हैं लंगडे चलते हैं और अंधे देखते हैं लोग यह देखकर बड़े अचंबे में पड़ गए और उन्होंने इस्राइल के इश्वर की स्तूती की इसा ने अपने शिश्यों को अपने पास बुला कर कहा मुझे इन लोगों पर तरस आता है ये तीन दिनों से मेरे साथ रहे हैं और इनके पास खाने को कुछ भी नहीं है मैं इने भूका ही विदा करना नहीं चाहता कहीं ऐसा नहों कि ये रास्ते में मूर्चित हो जाए शिश्यों ने उनसे कहा इस निर्जन इस्थान में हमें इतनी रोटिया कहा से मिलेगी कि इतनी बड़ी भीड को खिला सकें इसा ने उनसे पूछा तुमारे पास कितनी रोटिया हैं? उन्होंने कहा साथ और थोड़ी सी छोटी मचलियां इसा ने उन लोगों को भूमी पर बैट जाने का आदेश दिया और वे साथ रोटियां और मचलिया लेकर उन्होंने धन्यवात की प्राथना पड़ी और वे रोटियां तोड़ तोड़ कर शिश्यों को देते गए और शिश्य लोगों को सब ने खाया और खा कर त्रिप्त हो गए और बचे वे टुकडों से साथ टुकरे भर गए